क्या तारक महता में वापस लोच रही हैं दिसावकानी? सोखी रोशन ने दिया हिंट कॉमेडी सो तारक महता का उल्टा चस्मा के हाल ही में 12 साल पूरे हो गए हैं इस सोने लगतार दर्शकों को हसाने में सफलता हांसल की है अब जब लॉक्डाउन के बाद फिर शो के नए एपिसोड देखने को मिल रहे हैं तो दर्शक काफी उत्साहित नजर आ रहे हैं लेकिन एक सवाल अभी भी सभी के मन में है आखिर कब दिसावकानी शो में वापसी करेंगी? ये वो सवाल है जो पिछले दो साल से कई बार पूछा जा चुका है सो के मेकर्स ने कई बार ऐसे हिंट भी दिये हैं कि दिसावकानी वापसी करने जा रही है लेकिन ऐसा हुआ नहीं और दर्शकों के हाथ सिर्फ माय सूजियो सी लगी अब तारट मेता में रोशन का रोल प्ले करने वाली जैनिफर ने एक न्यूस पोर्टिर को दिये इंटरव्यू में ऐसा हिंट दिया है जिससे ऐसे कयास लगने लगे हैं कि शायद सो को उनकी दया जल भी वापस मिलने वाली है जैनिफर ने एंटरव्यू में बताया कि मैं दिसा को काफे मस करती हूँ लेकिन क्यूंकि मैं भी कुछ सालों पहले तक उनकी जासी ही परिस्थिपियों में थी इसने सब समझ सबती हूँ उनकी वेटी इस समय प्रास मिता है मुझे पूरा बस्वास है कि वे शो में जल्दी वापस कराएंगी अच्छी बात ये भी है कि हम लगातार उनके टच में हैं हम फोन पर बात करते रहते हैं हमें समझना पड़ेगा कि परिवार की भी अपनी एहमियत होती है वे सावी कर अपना परिवार शुरू करना चाहती थी और अब जब ऐसा हो रहा है तब हमें उन्हें डिस्टॉब नहीं करना चाहिए अब मालूम हो कि इस से पहले भी ये कहा गया है कि दिसावगानी स्वो में वापसी कर रही है कुछ समय पहले शोग का एक ऐसा एपिसोड भी सूच किया गया था जिसमें दया को वीडियो कॉल के जडिये जेशालाल से बात करते हुए दिखाया गया था लेकिन वो पल भी सिर्फ एक एपिसोड टक ही सीमित रहा और दर्शकों का इंतजार बढ़ता रहा अब जेनिफर के बयान के बाद फैंस के फिर से उम्मीद बल गई है